हेलो गाइस तो आज हम सिखेंगे कोमन फेक्टर कैसे निकालते हैं तो आज का हमारा पहला कोईशन है कोईशन है पी ए स्क्वाइर प्लस क्यू बी स्क्वाइर प्लस पी बी स्क्वाइर प्लस क्यू ए स्क्वाइर तो यहां पर सबसे पहले हम इसे रियर्रेंज करेंगे इसे हमें कोमन लेने में असानी होगी तो यहां पर पी ए स्क्वाइर प्लस क्यू ए स्क्वाइर प्लस क्यू बी स्क्वाइर प्लस पी बी स्क्वाइर तब हम यहां से चार रहेगा तो दो-दो का पेर बनाएंगे तो यहां से common हमें a square लेंगे, a square common लेने पर हमारा प्लस q बचेगा, यहां पर हमें यह common लेंगे, b square तो यहां पर बचेगा हमारा q प्लस p तो यहां पर a square, b plus q, यहां पर b square, हम हमेशा variable को change कर सकते हैं, उसके place को, तो यहां पर b plus q हो जाएगा, और यहां पर sign लगेगा, plus का, plus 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 हो जाएगा, और यह, तो अब हम इसे और इसे common ले सकते हैं, b plus q को, और यहां पर हमारा answer, आ जाएगा, तो यह है हमारा answer, thank you guys, मिलते हैं अगले वीडियो में, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंते हैं, यह हैं यहां हुगा जास्तोच को जो शुरी,